Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Mummas and Babies. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बच्चों में कब्ज की समस्या के बारे में, यानी कि छोटे बच्चे में constipation क्यों इतना ज़्यादा होता है। कई बच्चे होते हैं वो जैसे ही सॉलिड या सेमी सॉलिड, यहाँ तक कि जब वो माँ का दूध पीते हैं तब से ही उनमें constipation जैसी प्रॉब्लम होने की समस्या हो जाती है और दो ढाई साल तक बच्चे में ये प्रॉब्लम चलती है। कुछ बच्चे आपने दोस्तों देखे होंगे ऐसे होते ही हैं। आखिर हम कैसे इन, इस तरह की समस्या का निवारण करें, क्या-क्या रेमेडीज़ हम इसके लिए फॉलो कर सकते हैं और ऐसा क्यों होता है, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। वीडियो एंड तक देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस तरह की बहुत सारी बेबी केयर टिप्स के लिए मेरा channel Mummas and baby subscribe कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं हमारे टॉपिक के बारे में। तो दोस्तों, कई बार आपने देखा है बहुत से बच्चे होते हैं छः महीने से छोटे बच्चे जो सिर्फ मदर फीड ले रहे होते हैं, उसके बाद भी उनमें constipation हो जाता है। तो आखिर इसका कारण क्या होता है? तो दोस्तों, ऐसे में सबसे बड़ा कारण होता है माँ, क्योंकि छः महीने से छोटा बच्चा मदर फीड ही करता है, बच्चा कोई अलग से फूड लेता नहीं है। उसके बाद भी अगर आपके बेबी में constipation हो रहा है तो इसका मतलब है मदर को अपने फूड पे ध्यान देने की आवश्यकता है, यानी कि माँ को ऐसे फूड खाने हैं जो कि बच्चे के लिए हैवी नहीं रहें। दोस्तों, जैसा आप खाएंगी वैसा ही आपका दूध बनेगा, जैसा दूध बनेगा वैसा ही आपका बेबी उसे पिएगा और उसी तरह का बच्चे का डाइजेस्टिव सिस्टम रहेगा। तो दोस्तों, अगर आपका दूध आपका बच्चा पीता है, छः महीने से कम उम्र है, उसके बाद भी बच्चा seven seven eight eight nine nine days में पॉटी पास कर रहा है, कई बार उसे पॉटी पास करने में प्रॉब्लम भी हो रही है, तो दोस्तों ऐसे में आपको आपकी डाइट में चेंज करना चाहिए। आपको आपकी डाइट में पपाया यानी कि पपीता ज़्यादा खाना चाहिए, हाई फाइबर फूड्स ज़्यादा खाने चाहिए, जैसे कि आपको दालें खानी चाहिए, आपको ग्रीन वेजिटेबल्स खानी चाहिए, आपको इसी के साथ पपीता, एप्पल, कैरेट, इस तरह के फ्रूट्स और वेजिटेबल खाने चाहिए। ओट्स आपको ब्रेकफास्ट में खाना चाहिए। दोस्तों, जितना आप फाइबर लेंगी उतना आपका डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा होगा, आपका दूध है वो भी थोड़ा सा बच्चे के लिए डाइजेस्ट होने में हैवी नहीं रहेगा। और इसी के साथ दोस्तों, आप आपके बच्चे की जब मसाज करें तो प्रॉपर एक्सरसाइज भी करें, क्योंकि छः महीने से छोटा बच्चा है खुद कोई भी एक्टिविटी नहीं करेगा। तो ऐसे में आप बच्चे को साइकिलिंग वाली एक्सरसाइज करवाएं, बच्चे की अच्छे से पेट की मसाज करें, बच्चे को आप जैसे थोड़ा बड़ा हो जाए टमी टाइम भी देने लग जाएं। ये तो हुई दोस्तों छः महीने तक की बच्चे की बात। तो आपको ये सारी चीज़ें करनी है अगर आपके बच्चा आठ आठ दस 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 दिन में पॉटी कर रहा है। अब बात आती है छः महीने से और दो ढाई साल तक के बच्चों की।
दोस्तों, अगर आपके बच्चों को इस तरह की प्रॉब्लम है तो आपको ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। सबसे पहले तो आपका बच्चा जैसे ही छः महीने से बड़ा हो जाए, आप उसको उठते ही सबसे पहले तो आप उसको थोड़ा सा पानी पिलाएं। उसके बाद दोस्तों, आप जब बच्चे को प्यूरीज देना स्टार्ट करें तो अगर आपके बच्चे के constipation की प्रॉब्लम छः महीने से पहले ही रही है तो चांसेस हैं कि आपके बच्चे को आगे भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसे में दोस्तों, आप बच्चे को एप्पल प्यूरी, कैरेट प्यूरी और जो हाई फाइबर फूड्स होते हैं, ग्रीन वेजिटेबल्स की प्यूरी, पम्पकिन प्यूरी, इस तरह के लाइट फ्रूट्स होते हैं दोस्तों। जैसे ग्रीन वेजिटेबल में मैं बात करूँ तो जैसे आपने पालक को मैश करके उसको प्यूरी फॉर्म में बच्चे को खिला दिया, एवोकाडो प्यूरी, चीकू प्यूरी, पपाया प्यूरी आपका बच्चा जैसे सात से आठ महीने के आसपास का हो जाए तो दोस्तों आपको ऐसी प्यूरीज ज़्यादा खिलानी है। इसके अलावा दोस्तों आपका बच्चा एक साल के आसपास का हो जाता है तो आप फिर उसे एप्पल जूस में कन्वर्ट कर सकती हैं। बच्चे को फिंगर फूड लेने लग जाए तो बच्चे को एप्पल दीजिए, कैरेट दीजिए और हाँ, ऐसी चीज़ें कम दीजिए जैसे कि बनाना प्यूरी आपको कम देनी है क्योंकि वो बच्चे में कब्ज़ करती है। आपको बच्चे को पोटैटो प्यूरीज कम देनी है, बच्चे को पोटैटोज़ कम खिलाने हैं। और दोस्तों आपको जो डाइजेस्ट होने में मुश्किल होते हैं वो वाले फूड्स कम खिलाने हैं और बच्चों को हाई फाइबर फूड ज़्यादा देने हैं। इससे आपके बच्चे को constipation नहीं होगा और इनकेस आपके बच्चे को constipation हो गया है तो वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों दो ढाई साल तक के बच्चे को अगर आप इसके लिए कोई मेडिसिन देंगी या फिर बच्चे को घुट्टी भी दोस्तों आजकल ट्रस्टवर्दी नहीं होती हैं, हम ज़्यादा यकीन नहीं कर सकते, तो आप सबसे ज़्यादा जो चीज़ कर सकती हैं वो बच्चे का खान पान का ही हो सकता है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें दीजिए। इसी के साथ दोस्तों जब आपका बच्चा आठ महीने का हो जाता है तो आप अगर आपके बच्चे को constipation रहता है तो रात को आपके बच्चे को सोने से पहले आप मुनक्के वाला दूध पिला सकती हैं। आपके बच्चे के दूध में आप एक या दो मुनक्का अच्छे से बॉईल कर लीजिए और ये दूध आप आपके बच्चे को पिलाइए। उसके बाद देखेंगे आपके बच्चे का पेट इससे कितना अच्छा रहता है। ये भी दोस्तों बच्चे का जो constipation होता है उसको दूर करने में बहुत हेल्प करता है। इसी के साथ दोस्तों आप बच्चे को सौंफ का पानी पिला सकती हैं। सौंफ का पानी से भी बच्चे का constipation दूर होता है। आपके बच्चे को एक प्रॉपर मसाज दीजिए, बच्चा चलने लग जाए तब आपके बच्चे को आप आ, कुछ साइकिलिंग या फिर इस तरह की एक्टिविटीज़ ही ज़्यादा करवाएं जिससे कि आपके बच्चे का डाइजेशन अच्छा रहे। तो दोस्तों I hope ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ बहुत जल्दी इसी तरह के एक नई वीडियो के साथ। Till then bye bye.